हेलो फ्रेंज चलिए मैं आपको फिर से कौन नेट जान का पायदान बनाना सिखाएंगे जिसके लिए मैंने यहां पे दो कलर की वूल ली है आप अपनी पसंद का कोई भी कलर ले सकते हैं और यहां आप पुरानी चुन्नी और साडी से भी बना सकते हैं यहां पे मैं वूल में आपको बता रही हूँ इसके लिए मैंने नो नमबर सलाई ली है दोनो कलर की वूल को मैंने फोल्ड किया हुआ है फोल्ड वूल से मैं आपको बताऊँगी तो चलिए बनाना शुरू करते हैं अगर आपके पास वूल मोटी है तो आप सिंगल वूल से भी आप बना सकते हैं सिंगल दागे से भी यहां पे मैंने दोनो कलर को डवल किया हुआ है इससे मैं आपको बहुती प्यारा सार बहुती सुन्दर सा डोर्मेट बनाना बताऊँगी जो बनाने में बिलकुल इजी है आप इस डोर्मेट को किसी भी तरह से यूज कर सकते हैं जैसे कि टेबल मेट की जगा या थाल पोस की जगा या पूजा आसन की तरह किसी भी तरह से यूज कर सकते हैं तो आईए मैं आपको यह सुरू से ही बताऊँगी किस तरह से मैंने बनाना है वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज जरूर लाइक करें शेयर करें और कमेंट करके भी जरूर बताएं प्यारा सा हमारा दूर्मेट आपको कैसा लगा चलिए सबसे पहले हम इस कलर से फंदे डालेंगे तो देखिए मैं सिंपल ही इसमें फंदे डालूंगी आप इसी 32 फंदे का भी बना सकते हैं 40 फंदे का भी जिस तरह से आप बनाना चाहें उस तरह से आप इसको बना सकते हैं तो यहां पर मैं आपको 24 फंदों में बता हूँगी 24 फंदा मैं इसी तरह से डाल लेती हूँ यह देखे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा इसी तरह से मैं अपना 24 फंदा डाल के कंप्रीट करती हूँ तो देखे मैंने यहां पर 24 फंदा डाल लिया है और यह देखे 24 फंदे में मैं आपको बता रही हूँ आप इसे 32 फंदे का, 40 फंदे का इस तरह से, 42 फंदे का इस तरह से आप डाल सकते हैं तो देखिए सबसे पहले मैं फर्स्ट रो को इस तरह से बना लूँगी और प्लीज आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेश करें ताकि आपके पास हमारी वीडियो के नौटिपिकिसल पहुंच सके और आप कमेंट करके भी ज़रूर बताएं तो यहां पर यह देखिए मैं फर्स्ट रो को इस तरह से बना रही हूँ एक, दो, तीन, चार, पांच, छै, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला, सतरा, ठारा, उननिस 20, 21, 22, 23, और यह 24 तो फर्स्ट रो मैंने बना ली है अब हमने क्या करना है तो देखिए फ्रेंज, यहाँ पर हम दोनों साइड से फंदा छोड़ते हुए बीच तक आगे हैं, यह देखिए इस तरह से, हर बार मैंने दो-दो फंदा अपना छोड़ा है यह देखिए, अभी चार फंदे रह गए हैं किये देखिए, इस तरह से और यहाँ पर आप यह देखिए, मैं आपको गिन के बता रही हूँ दो, चार, छे, आठ, दस, बारा बारा फंदे इस साइड हो गए हैं दो, चार, छे, आठ, दस, बारा बारा फंदे, बारा बारा फंदे दोनों साइड हो गए हैं अब यह देखिए, अब जिस तरह से फंदा छोड़ा है उसी तरह से दौनों साइड से बनाएंगे यह देखे दो फंदे ले लिए हैं हर बार हम यही करेंगे जैसे फंदे छोड़े हैं वैसे ही दौनों साइड से फंदा लिया जा रहा है दो, तीन, चार, पांच, छे और गैप के लिए आप फंदा उठा लें इस तरह से और दूसरे फंदे के साथ उसको बना लें साथ, आठ जिस तरह से फंदे छोड़े हैं वैसी तरह से बना रहे हैं आठ फंदे मना लिये हैं अब दो फंदा इस साइड से लेंगे और यह देखे गेपिंग के लिए फंदा उठा लिया है और ये 10 फंदा हो चुका है यहीं से पलड़ जाएंगे अब जैसे फंदे छोड़े हैं सेम तरीके से दोनों साइट से फंदे को लिया जा रहा है प्लीज आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें ये देखे आप कमेंट करके भी नहीं बता रहे हैं हम लोगों को कि आपको वीडियो हमारी कैसी लगती है अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तब भी लिख के बताएं अगर नहीं भी अच्छी लगती है तो तब भी कमेंट करके बताएं ये देखे अब दोनों साइट से फंदे को ले रहे हैं हम चार फंदा रह गया है इदर दो तीन चार पांच छे साथ आठ नों दस ग्यारा बारा तेरा चोड़ा पंद्रा सोला अब चार फंदे इदर हैं तो दो फंदा ही रह गया है दो फंदे हमने ले लिए इदर से और यहीं से पलट जाएंगे अब जिस तरह से फंदा छोड़ा था उसी तरह से हम इनको बना रहे हैं तो आईए यहां से लेके दो फंदा इस साइट से भी ले लेते हैं यह देखिए दो फंदा इस साइट से भी ले लिया है दो फंदे और रह गए हैं अब यह देखिए यहां पर हम जो फंदा हम उठा रहे हैं दूसरे फंदे के साइट उसको बना ले रहे है यह देखिए अब यहां पर हम सभी फंदों को ले चुके हैं अब लाश्ट के अभी दो फंदे ओर रहे हैं तो देखिए 21, 22, 23, 24 तो देखिए यहां पर हमारी बीचवारी कली बनके कम्प्लिट हो चुकी है अब हमने क्या करना है तो देखिए हम जैसे फंदा छोड़ेते वैसे ही बना लिये हैं और बीच की पत्ती बनके कम्प्लिट है अब यहां पर हम आउट लाइन के लिए अपना यलो कलर लगाएंगे यह देखिए इस तरह से तो पत्ती को बनाने के बाद मैंने यहां पर अपना आउट लाइन के लिए यलो कलर को लगा लिया है सभी चोईस बंदों को यलो कलर से हम बना के कम्प्लिट करेंगे इनको कलर कॉमनीशन आप अपने हिसाब से ले सकते हैं जो भी आपको पसंद है आईए यहां पर सीधी उल्टी सलाई यलो कलर से बना के पूरा कम्प्लिट करते हैं यह देखिए उल्टी सलाई तो हो चुकी है यह देखिए अब सीधी सलाई को भी वैसे ही बना के पूरा कर लेते हैं सीधी सलाई को बनाते विए आगे हैं और इस फंदे को हम इस तरह से सीधा बनाईए यह देखिए अब हमने क्या करना है यहाँ पर एक सलाई हमने बना ली है अब दो फंदा तो हम आउट लाइन के लिए अपना यलो से ही बनाएंगे यह देखिए इस तरह से उसके आदा फंदा हमने इसी कलर से बनाना है यह देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस तो यानि की यलो कलर के फंदे लगाके टोटल बारा फंदे हो चुके हैं दस फंदा मैंने इसी कलर से बना लिया है और यहाँ पर यह देखिए दो, चार, छे, आठ, दस, बारा फंदे इस साइट छोड़ दिये हैं और यहीं से अपना वापिस हो जाएंगे तो यह हम आगे का फ्लावर बनाएंगे अब यह देखिए दस फंदे बना लिये हैं, पीछे हम धागा करेंगे यलो को हम आगे लाएंगे इस तरह से और यह फंदा हम इस तरह से सीधा कर लेंगे इस तरह से अब हमने क्या करना है, दो फंदा हम अपना आउटलाइन वाला यलो से ही हर बार अपना बनाएंगे अब यह देखिए इस दागे को इस तरह से करेंगे और यहाँ पर इस दागे से इस तरह से बनाएंगे ताकि यहाँ पर अच्छे से हमारा सिलाई की तरह हो जाए दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ लाश्ट का दो फंदा मैंने छोड़ दिया है अब ऐसे ही हम अपना यह दस फंदा दो दो करके सभी को छोड़ेंगे हर बार हमने ऐसे ही करना है और यह देखी धागा पिछे कर लिया है इसको आगे लाएंगे और यहाँ पर एक फंदा उल्टा लाश्ट वाला फंदा इस तरह से सीधा अब यहीं से यह देखी दो फंदे यलो से बनाएं इसको ऐसे पकड़े और इससे हम बना लिए तो यहाँ पर यह देखी अच्छे से यह चिलाई की तरह आ रहा है तीन चार पांच और यह च्छे तो आईए यह दो च्छे फंदों को भी दो दो करके ऐसे ही छोड़ के कंप्लेट करते हैं तो देखी यहाँ पर अभी दो फंदा बाकी है छोड़ना तो मैं आपको यह दिखा रही हूं पीछे दागा किया यह देखिए और दो यलो बनाए अब हम क्या करेंगे यहाँ पर इस तरह से अपना यह लो ही बना लिये हैं और यह लाश्ट के मैंने दो दो करके अपना दस फंदा पूरा छोड़ दिया है यह देखिए इस तरह से तो आप यहाँ पर देख सकते हैं एक, दो, तीन, चार, पांच यानि कि हमारे यह दस फंदे थे तो यहाँ पर पांच सलाईया टोटल हो चुकी है अब यह देखिए इसके बाद हम क्या करेंगे अब जो फंदे मैंने छोड़े हैं सभी को हम यहाँ पर बना लेते हैं यह देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस यहीं से वापिस हो जाते हैं अब फिर से हम यह अपना वैसे ही फिर से चोड़ेंगे दस फंदा अपना, जैसे मैंने आपको यह अभी बताया है, सैम तरीके से यहाँ पर छोड़े थे मैंने दस फंदे सभी को बना लिया है अब फिर से हमने दस फंदे को छोड़ना है यह रेखे, तो यहाँ पर आदी पत्ती हमारी बनके यह कंप्लेट हो चुकी है अब यह रेखे, दो फंदा ऐसे ही यलो से बनाएंगे, अब लाश्ट के फिर से दो फंदे चोड़ेंगे जैसे यह आदी पत्ती बनाई है, वैसे ही एक पत्ती और बनाएंगे चार, पांच, छे, साथ, और यह आथ लाश्ट के मैंने दो फंदा फिर से छोड़ना शुरू कर दिया है तो आईए छोड़े लेते हैं, यह फंदे भी ऐसे ही पांच सलाईयां बना लेते हैं उपर भी तो देखिए मैंने फिर से छोड़ लिये हैं अपने दस फंदे अब यह देखिए छोड़ने के बाद हम सभी को बनाएंगे फिर से यह देखिए, एक, दो, छोड़े हुए फंदे हैं सभी चार, पांच, छे, साथ, आत, नो, दस यहीं से फिर से वापिस हो जाएंगे तो यहां पर कली मेरी बनके कंप्लिट हो चुकी है यह देखिए, अब हमने क्या करना है यहां पर अपने यह 12 दस फंदों को भी अब पूरा यल्लू कलर से बनाएंगे यह देखिए दो, ती, चार, पांच, छे, साथ, आत, नो, दस और यह देखिए, गैप को हम इस तरह से यहां पर यह देखिए, मैंने फंदे को उधेड लिया है और यहां पर हम तीनों फंदों को एक साथ बना लेंगे तो यहां पर हमारा गैप यह बंद हो जाएगा यह देखिए तो यहां पर एक कली मेरी बनके कंप्लिट हो चुकी है अब इस साथ जो हमने फंदे सभी आदे फंदे से कली बनाई थी अब यहां पर ही रिखिए, एक कली मेरी बनके इस तरह से कंप्लिट हो चुकी है यह देखिए आप देख सकते हैं आप हमने क्या करना है बापिस हम अपना यहां पर इसी कलर को एड़ करेंगे यह देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा और यह देखिए गैप को ढखने के लिए यह देखिए दूसरे फंदे के तीसरे फंदे के साथ तेरा चौदा पंदरा शोला सत्रा ठारा 19, 20, 21, 22, 23, 24 इस तरह से अब देखिए गैप हमारा बिल्कुल बंद हो चुका है यहां पर यह देखिए इस तरह से अब हमने जैसे यह सुरूबा से पत्ति को बनाया था सेम तरीके से ऐसे ही बनाएंगे और वापिस अपना फिर से यही फुलावर को बनाएंगे इस तरह से हम इसको पूरा बनाके कंप्लिट करेंगे और उसके बाद आपको फिर दिखाएंगे दौनों साइट से छोड़ते हुए फंदे को बीच तक हम आएंगे जैसे यह बताई थी सेम तरीके यहां से बीच तक आजाएंगे और आने के बाद आदे फंदों को इधर करेंगे यहां पर पूरा यलो कर देंगे आउट लाइन लई है यलो कलर की तो आईए इसको थोड़ा सा हम कर लेते हैं तो देख होगा यहां पर देखिए सबी कलिया मैंने जैसे यह बनाई है सेम तरीके से सब भी बना ली है इसी तरह से यह देखिए काफी शुंदर लग रहा है और कलर कॉमणीशन मैंने आपको बताया कोई भी आप ले सकते हैं जो भी आपको पसंद है और किशी भी तरह से इसको यू कंप्लेट करेंगे चार मैंने इसमें बना ली है और चार ही कली और मैं इसमें बना के अपनी कंप्लेट करूंगी उसके आगे आपको यहां पर आउटलाइन पर ही क्योंकि मैंने आउटलाइन से यहां पर सुरूवात नहीं किया है तो आउटलाइन से ही मेरे सारे फंदे घ हटाने पड़ते अब क्या करना है जब यहां पर लाश्ट में यहां चार कली और बना लेंगे तो यहां पर आउट लाइन से ही हम सभी फंदों को बंद करेंगे यह लू कलर से ही तो ऐसे ही मैं इसको बनाते विए कंप्लिट कर लेती हूँ पहुत ही शिंपल सार इजी सा डिजाइन है अच्छे से वीडियो पूरा देखें आपको किलियर समझ में आ जाएगा कि किस तरह से मैंने इसको बनाया है हर बार हम ऐसे ही दो दो फंदे छोड़ते हुए बीच तक आएंगे यह रिखें इसके बाद अच्छे से यह अपना फुलावर बनाएंगे यह रिखें एक दो तीन चार पांच पांच कली पांच सलाइयं मैंने बना ली है इसके बाद यह रिखें यहां पर यह पूरी हम बना ली है इसके बाद यह रिखें एक दो तीन चार पांच पांच सलाइयं ही उपर बनाई है इस तरह से यह प्यारा सा हमारा बनता चला जा रहा है तो चार और इसमें ऐसे ही बना के कम्प्लिट कर लेते हैं उसके आगे आपको फिर दिखाते हैं तो चलिए कर लेते हैं इसको ऐसे ही यह देखिए बहुती सुन्दर लग रहा है